हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ काइनमास्टर के कुछ ट्रिक शेयर करूँगा, तो वीडियो को पूरा देखें, लाइक और शेयर ज़रूर करें और फ्रेंड्स वीडियो को पूरा देखें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें क्योंकि मैं छोटे-छोटे ट्रिक्स बताने वाला हूँ काइनमास्टर के। तो चलिए शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स काइनमास्टर ओपन कर लें सबसे पहले, और उसके बाद जो भी आपके पुराने प्रोजेक्ट थे या जो भी आपने वीडियो पुराने यहाँ पे एडिट कर रखे थे उन सबको डिलीट कर लें। जैसे कि मैंने कुछ वीडियो एडिटिंग की थी, उसके बाद मैं इन सबको डिलीट कर रहा हूँ। और ये देखिए फ्रेंड्स 16.9 में मैंने एक सेलेक्ट किया है यहाँ पे, आप भी ऐसा ही करें, 16.9 सेलेक्ट करें यूट्यूब की वीडियो बनाने के लिए। और उसके बाद फ्रेंड्स मैंने यहाँ पे एक बैकग्राउंड सेलेक्ट किया है। मैं यहाँ पे आपको बताने वाला हूँ, अगर आपका कोई वीडियो है उसे आप एडिट कर रहे हैं और आपको उसे लेफ़्ट या राइट से डिलीट करना है तो उसको कैसे करेंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने देखिए मैं लेफ़्ट साइड से इस वीडियो को यहाँ पे उड़ाने वाला हूँ, यानी डिलीट करने वाला हूँ। तो सीज़र का जो आपको साइन दिख रहा है, कैंची का साइन, उस पर क्लिक करेंगे और trim to left of plate, तो सबसे पहला वाला जो ऑप्शन है उस पर क्लिक करेंगे तो आपका लेफ़्ट साइड का उड़ जाएगा। अगर राइट साइड में आप क्लिक करते तो राइट साइड का डिलीट हो जाता। तो फ्रेंड्स ये देखिए, और फ्रेंड्स यहाँ पे अगर स्प्लिट एट प्ले हिट करते हैं तो बीच में कट लग जाएगा आपके वीडियो में। और उसके बाद जैसा कि यहाँ पे कट लगा, मैं उसके बाद यहाँ पे एक बैकग्राउंड और ले ले रहा हूँ। ये फ्रेंड्स बैकग्राउंड मैंने इन उसको कट करने के बाद बीच में लिया है, और बीच में जो वाइट कलर का आपको यहाँ पे कट जहाँ पे लगा था वहाँ पे आपको क्लिक करना है, और उसके बाद कई सारे ऑप्शन खुल जाएंगे। तो मेरा फेवरेट यहाँ पे सेंटिमेंटल है, मैं उसी को हमेशा यूज़ करता हूँ। इस वीडियो में भी मैं उसी को यूज़ कर रहा हूँ, आप देख लेना। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप देखिए ये है, कई सारे ऑप्शन खुल जाते हैं। कट के बाद जो वीडियो प्ले होगा वो अलग-अलग स्टाइल में आएगा, जैसे कि ये वाला स्टाइल या फिर फ्रेंड्स ये वाला स्टाइल, जैसा कि यहाँ पे कई सारे स्टाइल दिख रहे होंगे। तो फ्रेंड्स आप भी ऐसा कर सकते हैं। मैंने सेंटिमेंटल यहाँ पे लगा दिया है। और उसके बाद में फ्रेंड्स अगर आपको इस सेंटिमेंटल में कोई म्यूज़िक लगाना है, छोटा सा साउंड इफ़ेक्ट कई सारे आते हैं, अगर आपको चाहिए तो मैं साउंड इफ़ेक्ट के ऊपर एक वीडियो बना दूंगा। और कैसे डाउनलोड करेंगे आप यूट्यूब के लिए या वैसे भी आपको कैसे डाउनलोड करना है तो मैं आपको बता दूंगा। तो साउंड इफ़ेक्ट के लिए आप मुझे कमेंट करेंगे तो मैं साउंड इफ़ेक्ट के लिए भी एक वीडियो बना दूंगा, जिससे आपको यूट्यूब पे अगर अपलोड करेंगे तो कॉपीराइट का कोई इशू नहीं होगा। तो यहाँ पे मैंने फ्रेंड्स पूरा सॉन्ग लिया है और मैं इसको सिर्फ थोड़ा सा यूज़ करूँगा यहाँ पे। ये देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे ट्रिम में गए, ट्रिम में जाने के बाद मुझे लेफ़्ट साइड का उड़ाना था, उड़ा दिया, डिलीट कर दिया है मैंने लेफ़्ट साइड का। और अब फिर इसको सेलेक्ट किया और फिर राइट साइड का कट कर दिया। आपका थोड़ा सा सॉन्ग यहाँ पे बचा और इसे प्ले करके देखेंगे तो फ्रेंड्स ये सेंटिमेंटल जो इफ़ेक्ट था उसके साथ आपको म्यूज़िक भी सुनाई देगा। यहाँ पे कोई इफ़ेक्ट अगर आपके पास है तो इफ़ेक्ट भी लगा सकते हैं, साउंड इफ़ेक्ट है तो साउंड इफ़ेक्ट भी लगा सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे लूप कर दें और लूप करने के बाद डकिंग कर दें यहाँ पे उस म्यूज़िक कट जो किया था उसको। और फ्रेंड्स वॉल्यूम इसका देख लें कैसा रखना है, बढ़ाना है या कम रखना है। और उसके बाद फ्रेंड्स ये आपका म्यूज़िक सेट हो गया है। और यहाँ पे कई सारे ऑप्शन हैं फ्रेंड्स साउंड इफ़ेक्ट चेंज करने का, आप कुछ भी कर सकते हैं। मैंने वॉल्यूम यहाँ पे फुल करके ये प्ले कर दिया है। और फ्रेंड्स इसके बाद आपको कुछ डकिंग ऑन कर दें और फ्रेंड्स आपका म्यूज़िक भी यहाँ पे सेट हो जाएगा। फ्रेंड्स आपको इस वीडियो में आपको कुछ इफ़ेक्ट सुनाई देंगे, मैंने sentimental effect यूज़ किया है, आपको दिखाई देंगे। और फ्रेंड्स उसके बाद आपको यहाँ पे लेयर एक ले लेनी है वाइट कलर के बैकग्राउंड की, जैसे कि मैंने ली है। यहाँ पे लेयर ली और उसको बड़ा कर लिया है। बड़ा करने के बाद फ्रेंड्स मैंने वाइट कलर की एक लेयर ली थी, उसे वाइट कलर का लेयर लेकर यहाँ पे ये देखिए फ्रेंड्स, इसकी थोड़ी स्पीड चेंज कर देंगे यहाँ से। और फ्रेंड्स इसके बाद एक लेयर और ले लेंगे, मैंने येलो कलर की एक और ले ली है यहाँ पे। तो इन एनिमेशन देना है इन दोनों में, मैंने यहाँ पे इन एनिमेशन दिया है, आउट एनिमेशन भी आप दे सकते हैं। तो फ्रेंड्स मैंने यहाँ पे थोड़ा छोटा कर लिया उन दोनों लेयर्स को और एक को पीछे और एक को आगे कर दिया है यहाँ पे। ये देखिए फ्रेंड्स लाइट इफेक्ट हो गया, जैसे किसी वीडियो में आपको लाइट दिखानी है तो आप अलग-अलग लाइट कलर की दिखा सकते हैं। फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने अपना टैक्स में जाने के बाद यहाँ पे मैंने अपने चैनल का नाम टाइप किया है, जैसा कि ये दिख रहा होगा JMK tech. और उसके बाद मैंने इसे इन एनिमेशन में सारे चेक कर रहा हूँ फ्रेंड्स। तो फाइनली मैंने इसे स्लाइड राइट कर दिया है। और उसके बाद फ्रेंड्स जहाँ पे ये एरो दिखा रहा है ना आपको, इस पर क्लिक करेंगे और उसके बाद थोड़ा सा आगे स्क्रॉल करने के बाद फ्रेंड्स अपने जो टाइप किया था उसको थोड़ा पीछे राइट साइड में ले जाएंगे और गायब कर देंगे। और उसके बाद प्ले करके देखेंगे तो फ्रेंड्स ये सेट हो जाए। तो फ्रेंड्स वीडियो को पूरा देखा आपने, इसके लिए आपका धन्यवाद। फ्रेंड्स चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। और फ्रेंड्स वीडियो आपने पूरा देख चुके हैं, आपका धन्यवाद।